नमस्कार दोस्तों, Tandurust Jeevan यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान प्रोटीन सप्लीमेंट यानी कि प्रोटीन पाउडर लेना क्या गर्भवती महिलाओं के लिए ज़रूरी होता है, प्रेग्नेंट महिला को क्यों और कब प्रोटीन पाउडर लेने की ज़रूरत होती है और प्रेगनेंसी के कौन से महीने में इसे लेना शुरू करना चाहिए। तो कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो पूरी देखें और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिलाओं में प्रोटीन की ज़रूरत महत्वपूर्ण रूप से बढ़ जाती है और गर्भ में पल रहे भ्रूण के विकास में भी प्रोटीन का अहम योगदान होता है। प्रेगनेंसी में वैसे तो आप विभिन्न खाद्य पदार्थों से प्रोटीन की ज़रूरत पूरी कर सकती हैं, जैसे कि अंडे व चिकन के सेवन से आपको भरपूर प्रोटीन मिल सकता है, लेकिन अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप प्रोटीन के लिए डेयरी प्रोडक्ट, पनीर, दूध, टोफू, सोयाबीन, सोया पनीर, फलियां, मटर, बीन्स, पीनट बटर, दालें व चने का सेवन कर सकती हैं। इन चीज़ों के सेवन से प्रोटीन की ज़रूरत पूरी हो जाती है और आमतौर पर प्रेगनेंसी के दौरान प्रोटीन पाउडर के सेवन की सलाह नहीं दी जाती। डॉक्टर प्रेगनेंसी के दौरान प्रोटीन सप्लीमेंट लेने की सलाह केवल कम वजन और पर्याप्त पौष्टिक भोजन प्राप्त ना करने वाली महिलाओं को ही देती हैं। तो ऐसे में आपको खुद टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि आपको प्रोटीन पाउडर का सेवन करना है या नहीं। अगर जांच के दौरान आपके डॉक्टर को लगे कि आपका वज़न कम है या फिर अगर आपके गर्भ में पल रहे शिशु का वज़न कम है यानी कि प्रोटीन की ज़रूरत है, तो ऐसे में आपके डॉक्टर आपको प्रोटीन पाउडर लेने की सलाह दे सकती हैं। दोस्तों, जैसे कि बाज़ार में बहुत से प्रोटीन सप्लीमेंट उपलब्ध हैं, तो ऐसे में आपको इस बात के लिए भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि आपको कौन से ब्रांड का कौन सा प्रोटीन पाउडर लेना है। अगर प्रेगनेंसी में आपको ज़रूरत है तो ऐसे में आपकी डॉक्टर आपको खुद बता देंगी कि आपको कौन से प्रोटीन पाउडर का सेवन करना है। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान बिना अपनी डॉक्टर की सलाह के खुद से किसी भी प्रोटीन पाउडर का सेवन ना करें। दोस्तों, गर्भावस्था में प्रोटीन की पर्याप्त मात्रा ना लेने पर शरीर में इसकी कमी हो सकती है और प्रोटीन की कमी से गर्भ में पल रहे शिशु का विकास प्रभावित हो सकता है, शिशु का वजन कम हो सकता है, प्रेगनेंसी में कोई दिक्कत आ सकती है, गर्भवती महिला की मांसपेशियां कमज़ोर हो सकती हैं, उसे ज़्यादा थकान हो सकती है, प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशन बढ़ सकते हैं, जन्म के समय बच्चा कमज़ोर हो सकता है और समय से पहले डिलीवरी भी हो सकती है। दोस्तों, अब बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान प्रोटीन पाउडर का इस्तेमाल कब शुरू करना चाहिए।
दोस्तों, वैसे गर्भावस्था में प्रोटीन पाउडर शुरू करने को लेकर कोई निश्चित समय नहीं है। अगर आप अंडरवेट हैं तो आपको गर्भाधारण करने से पहले ही प्रोटीन युक्त आहार का सेवन शुरू करना चाहिए और डॉक्टर की सलाह से प्रोटीन सप्लीमेंट का सेवन आप कर सकती हैं, या फिर प्रेगनेंसी के बाद अगर आपका वज़न कम है या फिर आपके गर्भ में पल रहे शिशु का वज़न कम है तो डॉक्टर आपको प्रोटीन पाउडर का सेवन करने के लिए कह सकती हैं। लेकिन आमतौर पर गर्भावस्था के तीन महीने के बाद प्रोटीन पाउडर का सेवन करने के लिए कहा जाता है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान नॉर्मल वेट वाली महिलाओं के मुकाबले अंडर वेट महिलाओं को ज़्यादा प्रोटीन की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में प्रोटीन की ज़रूरत को पूरा करने के लिए पौष्टिक भोजन के साथ साथ प्रोटीन पाउडर का सेवन आपको करना पड़ सकता है। डॉक्टर की सलाह से प्रोटीन पाउडर लेने से आपका और आपके गर्भ में पल रहे शिशु का वज़न निश्चित रूप से बढ़ना शुरू हो जाता है। साथ ही साथ शिशु का विकास भी काफ़ी तेज़ी से होता है। डॉक्टर आपको दिन में एक या दो बार दूध के साथ प्रोटीन पाउडर लेने की सलाह दे सकती हैं और आप दूध के अलावा जूस में डालकर भी प्रोटीन पाउडर का सेवन कर सकती हैं। दोस्तों, अगर आपकी डॉक्टर आपको प्रोटीन पाउडर का सेवन करने के लिए कहती हैं तो यह आपके लिए पूरी तरह से सुरक्षित है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान कभी भी बिना अपनी डॉक्टर की सलाह के प्रोटीन पाउडर का इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, अगर गर्भ में आपका बच्चा कमज़ोर है तो ऐसे में आपको क्या खाना चाहिए, इसके बारे में विस्तार से जानकारी के लिए मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाया है, जो आपको मेरी आज की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही।